Welcome to Black Board Education. Friends, आज के हम अपनी इस वीडियो में देखेंगे Assam's rice wine Judima gets Gi tag. आप लोग gi tag के बारे में जानते होइएगा और बहुत सारे वेरियस प्रोडक्ट्स को, इंडस्ट्रियल गुड्स को ये gi tag दिया जाता है, ये भी आप जानते होइएगा। लेकिन क्या खास बात है इस rice wine judima में, इसके बारे में डिस्कस करेंगे और उसके साथ ही कुछ इसके बेसिक्स जो है gi tag के बारे में, इसको भी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। अगर आप इस वीडियो का pdf डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे इस Telegram channel से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले कुछ बेसिक्स को डिस्कस करते हैं फ्रेंड्स कि ये gi tag होता क्या है। What is gi tag? Definition दिया गया है geographical indication gi tag is given to an agricultural, natural और manufactured products such as handicrafts and industrial goods which are originating from definite geographical territory. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि कोई भी एग्रीकल्चरल या नेचुरल या जो मैन्युफैक्चर गुड्स होते हैं, इंडस्ट्रियल गुड्स होते हैं, जो किसी खास एक geographical लोकेशन में ही प्रोड्यूस करे जाते हैं, उसको हम पहचान के लिए देते हैं gi tag. GI में आप नाम समझते हुए कि जी से geographical होता है, मतलब एक खास ओरिजिन को इसमें ज़्यादा वैल्यू दिया जाता है। ये जो gi tag होता है, इससे क्या फ़ायदा होता है? तो gi tag जिस प्रोडक्ट को दिया जाता है, जिस जगह के प्रोडक्ट को दिया जाता है, उसमें तो सबसे पहले क्वालिटी का एक एश्योरेंस आपको मिलता है कि क्वालिटी उसमें कभी भी ख़राब नहीं होगा। और दूसरा फ्रेंड्स फ़ायदा होता है कि जो भी उसके प्रोडक्शन में लगे हुए लोग होते हैं उनको एक अच्छी प्राइस, एक प्रीमियम प्राइस मिलती है। तो इसमें कंज्यूमर को एक अच्छा गुड्स भी मिल रहा है और साथ में जो प्रोडक्शन करने वाले लोग होते हैं उनको एक अच्छा प्रीमियम प्राइस भी मिलता है। और इससे एक और फ़ायदा है कि जो दूसरे सिमिलर ब्रांड्स को बेचने वाले लोग होते हैं उनको इससे नुकसान होता है, क्योंकि जो प्रीमियम क्वालिटी है, जो उसके ओरिजिनल प्रोडक्टिविटी वाले लोग होते हैं, उन्हीं को फ़ायदा मिलता है। अब उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे कि gi tag क्या होता है। इसके रेगुलेशन के बारे में देखते हैं तो these are regulated under geographical indication of goods registration and products, protection act 1999। ये इंडिया ने इस एक्ट को बनाया था 1999 में, जिसके तहत gi tag को अपने यहाँ रेगुलेट किया जाता है। Given by controller general of patents design and trademarks who is registrar of geographical indication. ये जो इंडिकेशन दिया जाता है इसके रजिस्ट्रार कौन होते हैं? तो controller general of patents design and trademark जो होता है वो इस पूरे पूरे सिस्टम को रेगुलेट करता है। इसका जो ऑफिस होता है कहाँ होता है? तो यहाँ देख सकते हैं इसका ऑफिस होता है चेन्नई में। ये कुछ फैक्ट्स आप लोग जरूर याद रखिएगा, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। अब देखते हैं कि ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, judima जो होता है वो इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। तो judima जो है एक होममेड rice wine है जो assam के दिमासा ट्राइब के द्वारा बनाया जाता है। जी हाँ, assam में बहुत सारे ट्राइब्स आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन उनमें एक ट्राइब्स का नाम है दिमासा, जो लोग ये अपने घर पे इस तरीके की चीज़ों को बनाते हैं। और ये पूरे north east का पहला ट्रेडिशनल ब्रू है जिसमें आपको geographical indication प्रोवाइड किया गया है। और साथ ही साथ जो कार्बी आंगलांग और जो दीमा हसाओ जो वहाँ का डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ का ये सेकंड प्रोडक्ट है जिसको gi tag दिया गया है, geographical indication टैग दिया गया है। थोड़ा मैप में देख लेते हैं दीमा हसाओ है कहाँ पे। अब देखेंगे ये जो एरिया दिख रहा है ये दीमा हसाओ का है, ये ईस्ट कार्बी आंगलांग है और ये वेस्ट कार्बी आंगलांग है, जहाँ पे ये जो असम के ट्राइब्स हैं वो रहते हैं और यहीं पे अपने घर पे राइस से इसका प्रोडक्शन, इस वाइन का प्रोडक्शन करते हैं। याद रखिएगा थोड़ा सा इस चीज़ को। यहाँ पे एक बहुत ही सुंदर फोटो देख रही होगा, इस होममेड rice wine का यहाँ पे फोटो आपको दिखाया गया है। चलिए देखते हैं judima के बारे में। Judima is a rice में rice wine made from sticky rice. ये जो वाइन होता है एक स्टिकी राइस से बनता है, जो स्टीम करने के बाद से उसमें कुछ ट्रेडिशनल हर्ब्स मिलाए जाते हैं जिसको कहते हैं थेम्ब्रा। जो हर्ब्स इसमें मिक्स करे जाएंगे उसका नाम होता है थेम्ब्रा। और जो चावल यहाँ यूज़ किया जाता है इस वाइन को बनाने में, उस चावल का नाम होता है बोरा। फिर से चावल का नाम बोरा होता है और जो उसमें ट्रेडिशनल हर्ब्स मिलाए जाते हैं उसका नाम होता है थेम्ब्रा। ये जो होता है ये कुछ बनाने में कुछ सात दिन का समय लगता है, लेकिन इसको लंबे समय तक, कुछ वर्षों तक आराम से इसको स्टोर किया जा सकता है। इसकी खास बात होती है इस judima wine. जो judima ट्राइब्स होते हैं उनका यहाँ एक फ़ोटो देख सकते हैं। और साथ ही में हम देख लेते हैं कि असम से रिलेटेड कौन से दूसरे प्रोडक्ट्स हैं जिसको हाल ही में gi tag दिया गया था। पहला है काजी नेमो, एक तरीके के ये नींबू होता है, लेमन होता है, जिसको हम लोग 2020 में gi tag दिए थे। और दूसरा होता है चोकावा राइस इन असम, जिसको 2019 में gi tag दिया गया था। अर्थात आप देख सकते हैं कि north east रीजन से काफ़ी हद तक बहुत से गुड्स को हम लोग gi tag दे रहे हैं, जिससे वहाँ के फार्मर्स को काफ़ी फ़ायदा हो रहा है। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you for watching. Thank you.